हाय, मैं Pooja, welcome back to my channel Sunshine Pooja. दोस्तों, आज मैं काफ़ी स्पेशल वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। जैसा कि लोग कहते हैं कि खूबसूरती देखने वालों की आंखों में होती है, तो ये बात सच है कि आपको कोई इंसान काफ़ी पसंद करता है और कोई इंसान बिल्कुल पसंद नहीं करता है, या फिर किसी इंसान को आप काफ़ी पसंद करते हो, बहुत ज़्यादा आपको वो अच्छा लगता है, बट आपके जो फ्रेंड है, आपकी जो फैमिली है, या फिर आपके साथ में जो हमेशा रहता है वो इंसान उसको पसंद नहीं करता। कोई कपड़ा आपको पसंद आता है बट आपके साथ में जो गए होते हैं उनको वो पसंद नहीं आता है, या कोई उनको पसंद आता है वो आपको पसंद नहीं आता। ऐसा इसीलिए होता है कि हर इंसान की जो पसंद होती है वो अलग होती है। तो दोस्तों, इंसानों के हिसाब से आप अपने आप को ना बनाइए, आपको आप जैसे अच्छे लगते हो आप अपने आप को वैसे ही बनाओ। जब आपको आप अच्छे लगोगे ना तो आप सबको अच्छे लगोगे। अगर आपको अच्छा दिखना है, आपको लगता है मैं अच्छी नहीं हूँ या मैं अच्छा नहीं हूँ, मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, ऐसा है, तो पहले आप अपने अंदर में जो आपके निगेटिव पॉइंट है ना उसको हटाइए, आप पॉजिटिव सोचिए, अपने आप से प्यार करिए, तो आपकी वो जो खूबसूरती, अंदर का जो विश्वास होता है ना वो आपके चेहरे पे आएगा, तो वो वैसे ही ग्लो आएगा, एक आत्मविश्वास आएगा, एक चमक आएगी। दोस्तों, आज की जो रेमेडी है वो है हमारी जो नेक होती है, हमारे जो हाथ पैर होते हैं, फिंगर के जो ये वाला एरिया होता है ना वो डार्क हो जाता है, कभी कोहनी काली हो जाती है। तो ये जो रेमेडी मैं आपको बताने जा रही हूँ ये उसी से रिलेटेड है। ये आपकी वो जो मैल है वो हटा देगी। और मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगी कि कोई भी रेमेडी आपका लगाते ही असर नहीं करती है, ऐसी काफ़ी कम रेमेडी होती है जो लगाते ही असर करेगी। तो ऐसा ना सोचा करिए कि आपने लगाया और ये तो बिल्कुल असर ही नहीं किया तो अब मैं नहीं लगाऊंगी, ऐसा नहीं है। आप इसको लगाया करिए, एक दो तीन चार पाँच बार ऐसे आप ट्राई किया करिए, कम से कम वन वीक तक ही आप ट्राई किया करिए दोस्तों। उसके बाद अगर कोई असर नहीं होता है तो आप बेशक इसको ना लगाया करिए, बट अगर आप किसी भी चीज़ को कंटिन्यू करते हो ना, थोड़ा उस पर टाइम देते हो ना, तो वो असर ज़रूर दिखाता है। तो ये रेमेडी भी वैसी ही है, एक बार में आपको फ़र्क तो दिखेगा, बट मैं ये नहीं कहूँगी कि एक बार में ही आपकी जो कोहनी एकदम काली होगी वो एकदम साफ़ हो जाएगी, ऐसा नहीं है। आप दो से तीन बार तक के आप इसका यूज करिएगा, आपका जो मैल जमी है कोहनी पे वो एकदम ख़त्म हो जाएगी। कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी मेडिकल प्रॉब्लम की वजह से आपकी जो गर्दन होती है ना वो काफ़ी ब्लैक हो जाती है, तो अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए, उनको ज़रूर जाके दिखाइए। तो मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करना चाहूँगी कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको कर दीजिएगा लाइक। चैनल को अभी तक से सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे जितने आने वाले वीडियो हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि इसको बनाना कैसे है और इसको लगाना कैसे है।
तो दोस्तों, इसको बनाने के लिए हमें चाहिए गेहूं का आटा। अगर आपके पास गेहूं के आटे की भूसी है या चोकर इसे जो भी कहते हो आप लोग वो है तो काफ़ी अच्छा है। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप गेहूं का आटा लीजिए। गेहूं के आटे में हमें मिलाना है सोडा, जो सोडा हम घरों में यूज करते हैं बेकिंग सोडा, वही मिलाना है। लगभग आधा चम्मच हमें सोडा मिलाना है। सोडा मिला के इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। ये रेमेडी हमारे स्किन की सारी मैल को निकालेगी, उसको गोरा बनाएगी। सोडा मिक्स करने के बाद इसमें हमें डालना है ऑरेंज जूस। अभी इस सीज़न में ऑरेंज आ रहा है तो आप इसमें ऑरेंज जूस मिला लीजिए। अगर आपके पास ऑरेंज नहीं है तो इसमें आप लेमन जूस यानी नींबू का जूस भी मिला सकते हो। नींबू के जूस में या ऑरेंज के जूस में काफ़ी मात्रा में विटामिन सी होती है, जो हमारे स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है, हमारी स्किन की प्रॉब्लम को ख़त्म करती है। तो इसमें हमें अच्छी मात्रा में मिला लेना है ऑरेंज जूस, जिससे ये एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा पेस्ट बन के रेडी है। तो चलिए मैं आपको इसको अपने हाथ पे लगा के दिखाती हूँ। आप इसको हाथ, पैर, गर्दन, कोहनी, घुटने, बैक, हर एरिया में लगा सकते हो। तो आपको इतनी मात्रा में लेना है। उसके बाद अपने हाथ पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। दो से तीन मिनट तक के आपको इससे अच्छे से मसाज करना है, हल्के हल्के हाथों से करना है। और जब ये थोड़ा ठीक हो जाए तो आपको थोड़ा जोर लगा के करना है। दो से तीन मिनट बाद हम इसको पानी से क्लीन कर लेंगे, अच्छे से मसाज करके। तो दोस्तों, हाथों को क्लीन करने के बाद आपको नारियल तेल लेना है या कोई भी मॉइस्चराइज़र लेना है, उससे आपको पूरे अपने हाथ की मसाज करनी है। अगर ये रेमेडी आपने पैरों में लगा रखी है तो आपको पैरों की भी मसाज करनी है। इससे हमारी जो स्किन होगी ना वो काली नहीं पड़ेगी और उसमें निखार बरकरार रहेगा। अगर आप मसाज नहीं करते हो, कोई मॉइस्चराइज़र नहीं लगाते हो, तो एक काली सी परत उसमें जमने लगती है।
तो दोस्तों, इस तरह से आपको अपने हाथों पे, पैरों पे ये रेमेडी ट्राई करनी है। उसके बाद आपको कोकोनट ऑयल से या किसी भी मॉइस्चराइजर से मसाज कर लेना, जिससे जो आपकी स्किन है ना वो डार्क ना हो, उससे ब्लड ना जमे, यानी उसमें कालापन ना आए। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।